तीन लाख तेरह हज़ार रुपये की spelling क्या होती है और तीन लाख तेरह हज़ार रुपये को cheque par लिखने का सही तरीका क्या होता है, ये हम आज इस वीडियो में सीखेंगे। तीन लाख तेरह हज़ार रुपये को english में हम 313000 रुपीज़ कहते हैं और अगर हम अकाउंट पे चेक देना चाहते हैं तो चेक के सबसे ऊपर कॉर्नर में हम account payee ओनली लिखेंगे। फिर जहां पर पे ईबीसी नेम लिखा हुआ है वहां पर आप उस पर्सन या कंपनी का नेम लिखेंगे जिसे आप चेक दे रहे हैं। नीचे आप लिखेंगे 313000 Rupees only और इसकी spelling होती है T H R double E three L A K H lakh T H I R T double E N thirteen T H O U S A N D thousand R U P double E S rupees O N L Y only और उसके नीचे तीन लाख तेरह हज़ार रुपये मात्र लिखने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि आप हिंदी या english किसी एक भाषा में ही चेक भरें। और राइट हैंड साइड में जो बॉक्स दिया हुआ है उसमें तीन लाख तेरह हज़ार रुपये को अंकों में लिखना है, जिसके लिखने का तरीका है तीन एक तीन, फिर तीन बार आपको ज़ीरो लगानी है। और नीचे जहां आपका नाम लिखा है वहां उस नाम से ऊपर आपको अपने सिग्नेचर करने होते हैं।
ऐसे ही और वीडियोस देखते रहने के लिए हमारे चैनल को subscribe करें। अगर आपको हमारा प्रयास पसंद आया है तो हमारी वीडियोस को लाइक करें। आपके लाइक हमारे लिए बहुत मायने रखते हैं।